Hello and welcome to our YouTube channel the online education point. आज हम आपके लिए कॉन्स्टिट्यूशन पर क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो ये पार्ट टू है और ये आपके लिए एक आर्टिकल बेस्ड है, यानी कौन से राइट किस आर्टिकल में डिस्क्राइब किया गया है, वर्णन किया गया है, आपको बताना है इस वीडियो में। और ये Airforce, navy, ssc, CGL, RRB एवं सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, in which article right to equality before law is described, यानी किस आर्टिकल में right to equality before law describe किया गया है। एंड आपके ऑप्शन है आर्टिकल टेन बी नंबर में है, आर्टिकल फोर्टीन सी नंबर में है, आर्टिकल थर्टीन एंड डी नंबर में है, article seventeen. So the correct answer is, जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी नंबर, यानी आर्टिकल फोर्टीन में इसको डिस्क्राइब किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं correct answer B number, article fourteen. Next देखते हैं, आपको ये यहाँ से आप क्वेश्चन बताना है कि यहाँ से आपको सिर्फ आर्टिकल का नाम दिया गया है और आपको बताना है कि वो किस आर्टिकल में डिस्क्राइब किया गया है। ठीक, in which, in which article the following rights are describe है। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर टू से आपको सिर्फ आर्टिकल का नाम दिया गया है एंड आपको बताना है कि वो किस आर्टिकल में डिस्क्राइब किया गया है। तो सेकंड नंबर है prohibition, prohibition of discrimination on a ground of religion, से caste, sex, place of birth है। ठीक, एंड आपके ऑप्शन है A twelve number, article twelve, B article fourteen, C article fifteen, D article seventeen. So the correct answer is, जो करेक्ट आंसर होगा वो सी नंबर, यानी आर्टिकल फिफ्टीन, आर्टिकल फिफ्टीन करेक्ट हो जाएगा। और आर्टिकल फिफ्टीन में ही डिस्क्राइब किया गया है prohibition of discrimination on ground of religion, race, caste, sex, place of birth है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं सेकंड नंबर। सेकंड नंबर में है, थर्ड, सॉरी, थर्ड नंबर में है एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, यानी छुआछूत को एबोलिशन, एबोलिशन के लिए किस आर्टिकल में डिस्क्राइब किया गया है। एंड आपके ऑप्शन है A article two, article ten, B number में है आर्टिकल ट्वेल्व, सी नंबर में है आर्टिकल सेवनटीन एंड डी नंबर में है आर्टिकल नाइनटीन। यानी आपको बताना है कि जो छुआछूत है उसके एबोलिशन यानी खत्म, खत्मा के लिए उसे किस आर्टिकल में उसे डिस्क्राइब किया गया है।
So the correct answer is, जो थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी नंबर, यानी आर्टिकल सेवेंटीन। और ये क्वेश्चन मैं टेलीग्राम पर और मैं अपना द ऑनलाइन एजुकेशन का जो ग्रुप है उसमें पोस्ट कर चुका हूँ। अगर आप लोग नहीं ज्वाइन किए हैं तो जाइए ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हम वहाँ पर डेली क्यूज, जीके क्यूज जो कंट्री संविधान से रिलेटेड है या भोकेब होता है वो दोनों कराते रहता हूँ। ठीक, नेक्स्ट है राइट फोर्थ नंबर में है equal of equal of opportunity in matter of public employment है। जो इक्वल अपॉर्चुनिटी यानी इक्वल मौका है वो सभी को मिलना चाहिए। किस अथी में? तो नौकरी के, इन्हें एम्प्लॉयमेंट के मैटर में मिलना चाहिए। और वो किस आर्टिकल में डिस्क्राइब किया गया है? एंड आपके ऑप्शन है A article sixteen, B article seventeen, C article ten and D article nineteen. ठीक, सो द फोर्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आर्टिकल सिक्सटीन में है, यानी फोर्थ का करेक्ट आंसर ए नंबर हो जाएगा, यानी आर्टिकल सिक्सटीन में उसे डिस्क्राइब किया गया है। ठीक, ये इंपॉर्टेंट है, आप इसे स्टार मार्क कर लीजिए और कहीं नहीं कहीं नोटबुक में अपना नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है राइट टू एजुकेशन, यानी किस आर्टिकल में राइट टू एजुकेशन को डिस्क्राइब किया गया है। एंड आपके ऑप्शन है A article twenty, B article twenty one, C article twenty one A and D article twenty two. So the correct answer is, जो इसका करेक्ट आंसर होगा फिफ्थ का वो सी नंबर हो जाएगा, यानी आर्टिकल ट्वेंटी वन में राइट टू एजुकेशन को डिस्क्राइब किया गया है। नेक्स्ट है six number, prohibition of prohibition of traffic in human being and force labour, यानी जो प्रोहिबिशन होता है ट्रैफिकिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग का या फोर्स लेबर का, तो उसे किस आर्टिकल में डिस्क्राइब किया गया है? एंड आपके ऑप्शन है A article twenty, B article twenty one, C article twenty two and D article twenty three. So the correct answer is, जो इसका सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ नंबर, यानी आर्टिकल ट्वेंटी थ्री में उसे डिस्क्राइब किया गया है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है सेवन नंबर, लिविंग वेजेज, यानी जो कोई मजदूर डेली वेजेज पर काम करता है, यानी वेजेज यानी भाड़ा होता है, यानी किराया, डेली वेजेज पर काम करता है और वर्कर्स के लिए, स्पेशली वर्कर्स के लिए, तो किस आर्टिकल में वो डिस्क्राइब किया गया है, उनकी राइट्स किस आर्टिकल में डिस्क्राइब की गई है? एंड आपके ऑप्शन है A article fourteen, B article forty one, C article thirty four and D article forty three. So the correct answer is, जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवेंथ का जो सेवेंथ का करेक्ट आंसर हो जाएगा उस डी नंबर यानी आर्टिकल 43 में उसे डिस्क्राइब किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं 8 number, freedom to manage the religious affair, यानी स्वतंत्रता रिलीजियस अफेयर को मैनेज करने के लिए स्वतंत्रता किस आर्टिकल में डिस्क्राइब किया गया है? एंड आपके ऑप्शन है A आर्टिकल 25, B आर्टिकल 26, C आर्टिकल 27, D आर्टिकल 28। So the correct answer is, जो 8 का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर यानी आर्टिकल 26। आर्टिकल 26 में उसे डिस्क्राइब किया गया है। Freedom to manage religious affair article 26 में डिस्क्राइब किया गया है और आप इसे स्टार मार्क कर लीजिए, ये आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। नेक्स्ट है नाइन नंबर। नाइन नंबर में है prohibition of un prohibition of employment of children in factory. जो बच्चे फैक्ट्री में काम करते हैं उसके प्रोहिबिशन यानी उसके खत्म, उसको खत्म करने के लिए किस आर्टिकल में उसकी डिस्क्राइब वर्णन की गई है, डिस्क्राइब की गई है। तो आपके ऑप्शन है A आर्टिकल 20, B आर्टिकल 21, C आर्टिकल 23 and D आर्टिकल 24। सो नाइन्थ का करेक्ट आंसर हो जाएगा the correct answer is D आर्टिकल 24 और ये आर्टिकल 24 में इसे डिस्क्राइब किया गया है। आप इसे भी स्टार मार्क कर लीजिए, ये भी आपसे पूछ सकता है। नेक्स्ट है टेंथ नंबर। टेंथ नंबर में है protection of interest of minority. Minority यानी बहुसंख्यक जो कम मात्रा में होते हैं उसे माइनॉरिटी कहते हैं, और जो, जो, जो ग्रुप अधिक मात्रा में हो, जो बहुसंख्य हो, उसे मेजोरिटी कहते हैं। ठीक, अब उनके इंटरेस्ट यानी उनके ख्याल को किस प्रोटेक्शन के लिए, उनको प्रोटेक्शन के लिए, उनके राइट्स के लिए किस आर्टिकल में डिस्क्राइब किया गया है? एंड आपके ऑप्शन है A आर्टिकल 29, B आर्टिकल 30, B आर्टिकल 31 and D, D आर्टिकल 32। So the correct answer is, जो टेंथ का करेक्ट हो जाएगा वो आर्टिकल 29 हो जाएगा। ठीक, आर्टिकल 29 में उसे डिस्क्राइब किया गया है। ठीक, आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you. और हाँ, पीडीएफ के लिए आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं।